Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम आपको Rajputi kurti ki cutting करना सिखाएंगे। सो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन को दबा देना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने जितनी भी कुर्ती हमारी लेंथ लेनी है उस कट में हमने इसको कट कर लिया। साढ़े पच्चीस इंच, पच्चीस इंच की हमें कुर्ती लेनी है और आधा इंच हम एक्स्ट्रा ले लेंगे। लंबाई हमारी पच्चीस इंच है, चेस्ट हमारी बत्तीस इंच है। सो सबसे पहले हमने इसमें इसको अच्छे से फोल्ड कर लिया है। डबल पार्ट है इसके, हम इसका फ्रंट और बैक पार्ट दोनों एक साथ कट करेंगे। सबसे पहले हमने इसको अच्छे से सेट कर लिया और अब हम इसमें तीरे का निशान लगाएंगे। साढ़े छः इंच का हम इसके तीरे का निशान लगा लेंगे। तीरा लगाने के बाद हमने इसके मोढे की cutting करनी है आठ इंच की, और इसको इस तरह से बॉक्स की शेप में थोड़ा नीचे गोलाई में ले जाते हुए नीचे घुमाएंगे और इसकी cutting कर देंगे। यहाँ से हमने चाक पे निशान लगाना है, नौ इंच का हम इसका चाक रखेंगे और बाकी जो बचेगा हम इसकी झोली की cutting में कर लेंगे। झोली जितनी हमने अपनी कुर्ती के हिसाब से रखनी है, इसमें हमने आठ इंच की रखी है। अगर आप चौड़ी चाहें तो थोड़ी चौड़ी कर सकते हैं या फिर आप कम करना चाहें तो आप इसको कम भी कर सकते हैं। सो अब हम इसके जो निशान लगाए हम उसको कट कर लेंगे। कुर्ती की जो झोली होती है वो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, छोटी पहनना चाहें या बड़ी पहनना चाहें उसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। अब हमने इसके साइड से कट कर लिया है, जहाँ से चाक हमने लगाया है उधर से भी हम कट कर लेंगे। cutting करने के बाद हम इसके पार्ट्स को अलग-अलग कर लेंगे और इसके नेक की cutting करेंगे। एक बार cutting करने के बाद जब सिलाई हो जाए उसके बाद आप हल्की हल्की इसकी फिनिशिंग कर सकते हैं। अब हम इसके बैक पार्ट को निकाल के रख देंगे और फ्रंट वाले पार्ट को हम उसके नेक की cutting के लिए रखेंगे। सबसे पहले हमने इसको अच्छे से फोल्ड कर लेना है एकदम इक्वल, वरना गले की जो गोलाई होती है वो छोटी बड़ी हो जाएगी। सबसे पहले हम इसकी चौड़ाई लेंगे दो इंच की और साढ़े नौ इंच, नौ या साढ़े नौ इंच, आप नौ भी ले सकते हैं, साढ़े नौ भी ले सकते हैं। साढ़े नौ इंच का आपके लिए सही रहेगा। ये थोड़ी हम पतली लड़की के लिए बना रहे हैं तो हम नौ इंच का ही रखेंगे। चार इंच का हमें एक बॉक्स की शेप में निशान लगा लेना है। यहाँ से हमने तीन इंच का निशान लगा लेना है और इस बॉक्स को इस निशान से इस निशान से मिला देंगे। इसको ऐसे तिरछी वे मिला देंगे। cutting करते टाइम हम इसको गोलाई में ले लेंगे और यहाँ से ले जाते हुए बिल्कुल बारीक बारीक आधे इंच से भी हम कम, थोड़ा कम ही रखेंगे। गोलाई में ले, ले जाते हुए इसको निशान लगा लेंगे। ये देखिए हमने एकदम गोलाई में ले जाते हुए इसके बिल्कुल आधा आधा इंच हम निशान लगा लेंगे। अब हम जहाँ हमने निशान लगाया उसकी cutting कर लेंगे। cutting करने के बाद हम इसकी stitching बताएंगे आपको कि किस तरह से हमने इसके मगज़ी लगानी है और अच्छे से सेट करनी है। इस तरह से आप नेक की cutting कर सकते हैं। अगर आपकी चेस्ट थोड़ी हैवी है या फिर आप थोड़े हेल्थी हैं तो आप साढ़े नौ इंच का भी कट कर सकते हैं। साढ़े नौ इंच से आप ज़्यादा ना करें वरना कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो जाएगा। नौ या साढ़े नौ इंच का गला काफ़ी होता है। सो ये देखिए हमने कुर्ती की cutting इसकी अच्छे से कर ली है। ये हमारी मगज़ी रेडी हो चुकी है। ये देखिए हमने मगज़ी पे गूना लगा के इसको रेडी कर लिया है। अब हम इसके फ्रंट और बैक पार्ट को आपस में मिला लेंगे और इसके शोल्डर को अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए इसके गले की गोलाई मगज़ी लगाने के बाद थोड़ी और ये अच्छा लगेगा। इसके ऊपर हमने बैक पार्ट रख देना है और दोनों पार्ट की अच्छे से सिलाई कर लेनी है। यहाँ से शोल्डर से हमने इसकी stitching कर लेनी है। आप चाहे तो इसको मोड़ के भी सिलाई कर सकते हैं। मोड़ के सिलाई करेंगे तो इसकी साइड से रुए नहीं निकलेंगे। ये हमने इसको मोड़ के सिलाई करी है इसकी। जो साटन का कपड़ा होता है उसमें हम मोड़ के ही सिलाई करते हैं, लेकिन कॉटन के कपड़े में ये कंपलसरी नहीं है, आप सिंगल सिलाई भी कर सकते हैं। इसको हमने हल्का सा एक राउंड में फोल्ड करके दोनों शोल्डर को अच्छे से स्टिच कर लेंगे। शोल्डर सबसे पहले हम इसके नेक पे मगज़ी लगाएंगे। हमें इसके गले से मगज़ी की शुरुआत करनी है। आप चाहे तो शोल्डर पे भी लगा सकते हैं, लेकिन जो पहले गले की लगाएंगे तो हम इसमें फिनिशिंग कुछ सही आएगी, वरना इसका गला खींचने की वजह से बड़ा भी हो सकता है। इसलिए हम सबसे पहले इसके गले पे ही मगज़ी लगा देंगे। देखिए हमने इसके नेक पे मगज़ी जहाँ हमारे गूने का सिलाई आई हुई है उधर से हमें बिल्कुल एक पैर के निशान पे रखनी है।
इस शेप में हम इसको अच्छे से सिलाई लगाते जाएंगे। एक सिलाई हमें इसके ऊपर से लगानी है। वैसे तो आप मगजी फोल्ड करके लगा सकते हैं, वरना ये कॉटन का कपड़ा इसमें कुछ ज़्यादा डर नहीं होता कपड़ा साइड से रुए निकलने का, तो आप सिंगल भी रख सकते हैं इसको। इसी वे में हम इसको सिलाई लगा लेंगे एक पैर के निशान पे, जिससे हमारे नेक पे हल, हल्की से हल्की हल्की हाथों से गोलाई ले जाते हुए हमें इस पे सिलाई लगानी है ताकि इसकी गोलाई ऐसे ही रहे। एक सिलाई हमने इसके ऊपर रख के एक पैर के निशान पे लगानी है। एक पैर के निशान पे हमें इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए हमने इसमें अब हम शोल्डर के ऊपर सेम एज it is सिलाई लगा लेंगे, जैसे हमने नेक पे लगाई है सेम एज it is हम इसके शोल्डर पे भी सेम एज it is सिलाई लगा लेंगे। दोनों शोल्डर पे दोनों साइड हमने ऐसे ही stitching करनी है। फ्रेंड्स, आप मगजी लगाते वक्त आप थोड़ा आराम से करना ताकि फिनिशिंग अच्छी आए। फिनिशिंग अच्छी आएगी तो आपकी सिलाई जो है वो कुर्ती जो है काफ़ी खिल के आएगी। अगर आपकी stitching अच्छी नहीं होएगी तो आपकी कुर्ती भी सही नहीं होएगी, वो दिखने में ही थोड़ा अजीब लगेगी। सो जितना हो सके आप अच्छे से धीरे धीरे सिलाई करें। अब हमने शोल्डर को आपस में मिला के साइड में सीधे सीधे साइड सिलाई लगा लेनी है। फिर हम इसको पलट के सिलाई लगाएंगे ताकि इसके साइड से रुए नहीं निकले, इसलिए हमने इसमें डबल सिलाई लगानी है। अब हम इसको पलट लेंगे। पलटने के बाद हम अपना एक बिलांद या सात या साढ़े सात इंच हम, ये देखिए हमने एक बिलांद नाप के इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। यहाँ से हमने थोड़ी पक्की सिलाई करनी है ताकि हटे नहीं। हम यहाँ पे दो तीन बार सिलाई कर लेंगे ताकि ये इधर से उधड़े नहीं। और साइड से हमने जितना इंच एक्स्ट्रा लिया था उतने इंच पे हम इसकी सिलाई फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद हमें झोली पे भी सेम एज it is लगानी है और इस तरह से हमें इसके कोने बनाने हैं। मशीन पे ऐसे हमने मशीन उतार के साइड में हमें कोने बनाने हैं इसके।
ये देखिए हम इसको फोल्ड करके इस तरह से सिलाई लगा के इसके कोने भी बना लेंगे। कोने बनाने के बाद हमारी कुर्ती रेडी हो चुकी है। देखिए फ्रेंड्स, कुर्ती हमारी कुछ इस तरह से एकदम परफेक्ट रेडी हो चुकी है। कोने हमारे परफेक्ट है। नेक हमारा, नेक में हमने अभी धागा नहीं डाला है। धागा डालने के बाद बहुत अच्छी ही ग्रेस आएगी इसमें। सो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी वीडियो को कमेंट करना न भूले और बेल आइकन को दबा देना ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। Bye bye friends.